हलो दोस्तों, आज हम सीखेंगे finding of square of numbers from 30 to 70 मतलब 30 से 70 के बीच के संख्याओं का square निकालना तो यहाँ पर पहला example हम ले लेते हैं 54 30 से 70 के बीच जो numbers होते हैं उनका square निकालने के लिए हमें base 50 लेने पुड़ता है तो हम यहाँ पर सभी सवालों में जब जितनी भी numbers होंगे उनका base हम 50 मानेंगे ठीक है अब हम यहाँ पर देखेंगे 54 50 से कितना ज़्यादा है मतलब यह 4 ज़्यादा है तो हम यहाँ क्या करेंगे कि 4 ज़्यादा है तो यहाँ पर हम 25 इसका आधा कितना होता है 50 का आधा 25 तो हम यहाँ पर 25 में 4 add कर देंगे तो 25 में 4 add किजिए 29 हो गया 29 में हम यहाँ पर अब यह जो 4 आया है इसका square कर देंगे तो कितना जाएगा 16 ठीक है यही इसका answer होगा इसके बाद हम अगला example लेते है 59 यह 59 का square जब मिकालेंगे तो यह कितना ज्यादा है 9 तो हम 25 में 9 जोड़ देंगे तो 25 में 9 जोड़ने पर कितना आजाएगा 34 और 9 का square करेंगे तो कितना आएगा 81 यह इसका answer हो जाएगा इसके बाद हम अगला example लेते है 34 अब यह क्या है 34 50 से कम है कितना कम है 16 16 कम है यहाँ पर हम जोब इसका square निकालेंगे तो हम 25 से यहाँ पर हम 25 में जोड़ रहे थे जो संख्या जादा थी अब यहाँ पर हम चुकी संख्या कम है 50 से तो हम 25 में से 16 घटा देंगे तो कितना आएगा 0,9 इसके बाद हम क्या करेंगे 16 का square कर देंगे 16 का square कितना आजाएगा 256 तो यहाँ पर 256 को हम 256 ऐसे लिखेंगा और इसको add कर देंगे मतलब यहाँ जो 2 आता है इसको हम carry forward करना होता है इसलिए हम आजसे लिख लेते हैं 6, 5, 11 ठीक है यही इसका answer होगा इसके बाद एक और example ले लेते हैं यहाँ पर असल में जो भी संख्या हैं हम square करेंगे हमेशा 4 digit में ही होगी इसलिए हमने यहाँ carry forward लिया हुआ है ठीक है इसके बाद एक और example लेकर आपको समझा देता हूँ यहाँ पर 38 है तो 38 का square करेंगे तो यह 50 से कितना कम है 12 12 कम है तो क्या करेंगे यहाँ 25 में से 12 minus कर देंगे 25 में से 12 घटाएंगे तो कितना हैगा 13 अब हम 12 का square करके यहाँ लिखेंगे तो 12 का square होता है 144 तो 44 यहाँ लिख दिया एक को यहाँ carry forward किया answer आजाएगा इसका 144 एक और example हम ले लेते हैं 69 यहाँ इसका square निकालना यह कितना ज़्यादा है यह 19 ज़्यादा है 50 से तो हम क्या करेंगे यहाँ पर 25 में 19 जोड देंगे तो 25 में 19 जोडने पर कितना आएगा 44 आप 19 का square करेंगे 19 का square कितना आएगा 361 तो 3 यहाँ carry forward कर देंगे यहाँ 61 लिख देंगे answer कितना आएगा 4761 यही इसका answer होगा उमीद करता हूँ आपको यह trick अच्छी लगी होगी तो please मेरे चैनल को share और subscribe करना ना भूले और इस वीडियो को like करना भी मत भूले